How to fix YouTube error please try again later problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, यदि आपको यूट्यूब पर कोई भी इस तरह का एरर आ जाते हैं, ठीक है, आपको दोस्तों यदि यूट्यूब यूज़ करते वक्त किसी भी तरह का एरर आ जाते हैं तो आपको दोस्तों यहाँ पर बता दें कि YouTube error please try again later, तो कैसे आपको सॉल्व करना है प्रॉब्लम, ठीक है। तो आप दोस्तों यदि सॉल्यूशन करते हैं तो लेटर के जगह पर आप अभी अभी प्रॉब्लम को सॉल्व करके यूट्यूब को दोबारा से यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह का एरर क्यों आते हैं मैं आपको आज के इस वीडियो पर बताऊंगा। तो इसका रीज़न भी जान लीजिएगा आप और इसका जो सॉल्यूशन है वो भी आप यहाँ पे जान लीजिएगा, ठीक है, कैसे इसको फिक्स करना है। तो दोस्तों यदि आपको जानना है वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखें और वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर Twitter पर फॉलो करके हमें मैसेज करें। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं इसका सॉल्यूशन। तो सबसे पहले तो दोस्तों आपका यूट्यूब पे अपडेट वगैरह नहीं है तो वो चेक कर लीजिएगा, ठीक है, जाके अपडेट वगैरह कर लीजिए प्ले स्टोर से। प्ले स्टोर से आपको यूट्यूब अपडेट कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है सेटिंग पर, ठीक है, सेटिंग पर जाइए। सेटिंग पर जाने के बाद स्क्रॉल डाउन करके आपको नीचे एप्लीकेशन एंड परमिशन पर आ जाना है। उसके बाद आपको जाना है ऐप मैनेजर पे, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आपको ऐप मैनेजर की जगह पर मैनेज ऐप, इंस्टॉल ऐप या तो फिर ऐप मैनेजमेंट करके ऑप्शन जो है वो मिल जाएगा। तो आपको सिंपली वहाँ पे जाना है और स्क्रॉल डाउन करके आपको नीचे, ठीक है, नीचे यूट्यूब को सर्च करते हुए जाना है। तो जब आप पूरा नीचे चले जाओगे तो आपको यहाँ पर यूट्यूब मिल जाएगा। यहाँ पर क्लिक करके आपको कर देना है फोर्स स्टॉप। फोर्स स्टॉप करके ओके करना है। उसके बाद इंटरनल स्टोरेज पर जाके क्लियर डेटा करके ओके कर देना है, ठीक है। तो क्लियर डेटा वगैरह करने के बाद परमिशन पर जाए, जितने भी परमिशन है यहाँ पर, ठीक है, कैमरा का परमिशंस, कॉन्टैक्ट्स का परमिशंस, लोकेशन परमिशन, जितना भी है सबको अलाउ करे। उसके बाद दोस्तों आपको डिवाइस रिस्टार्ट कर लेना है। जैसे ही आप रिस्टार्ट करोगे आप यूट्यूब को ओपन करके देखें, यहाँ पर जो भी प्रॉब्लम जो भी इशू है आपका फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों इंटरनेट कनेक्शन आपका ऑन होना चाहिए, ठीक है, गलती से मैंने इसको ऑफ कर दिया था। तो यहाँ पे दोस्तों आपको जो है इंटरनेट कनेक्शन वगैरह ऑन करके यूज़ करना है, इंटरनेट कनेक्टिविटी को चेक करना है ताकि आपको प्रॉब्लम ना आ जाए दोबारा से, क्योंकि दोस्तों एरर जो है इंटरनेट कनेक्शन की वजह से आते हैं और या तो फिर बग के प्रॉब्लम की वजह से, यह तो नॉर्मल से बात है, ठीक है। तो इंटरनेट कनेक्शन आपका सही होना चाहिए, तभी आपका जो यहाँ पर सॉल्यूशन है वो हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर बस इतने, उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। Thanks for watching.